हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं S B I small cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें S B I small cap fund direct growth के अंदर INVESTMENT करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो आगे आप अपना एसआईपी या फिर लमसम के साथ क्या करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि S B I small cap fund direct growth जो कि एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है, स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर आता है और ये काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो रिटर्न है सैंतीस पॉइंट सात पाँच परसेंट का। तीन महीने के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन महीने में, सॉरी, तीन साल में, तीन साल में चौबीस पॉइंट पाँच पाँच परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पाँच साल में इकतीस पॉइंट दो आठ परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो एनुअल रिटर्न है छब्बीस पॉइंट सात पाँच परसेंट का। ध्यान देंगे अभी जो भी रिटर्न मैंने यहाँ पे आपके साथ डिस्कस किया एक साल, तीन साल या फिर पाँच साल का, ये इनका वन टाइम यानी कि लमसम का रिटर्न है। अगर आप एक बार में कुछ पैसा जमा करते तो आपको ये रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप एसआईपी के थ्रू INVESTMENT करेंगे तो रिटर्न आपको कुछ और मिल सकता है। तो क्या रिटर्न मिल सकता है ये चीज मैं इसी वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा। एक छोटा सा नोटिफिकेशन आपके साथ शेयर करता हूं। मेरा एक और मेन चैनल है यूट्यूब पे फाइनेंस के रिगार्डिंग, म्यूचुअल फंड के रिगार्डिंग, जो कि अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो इसमें मैं काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड करता हूं। अगर आप म्यूचुअल फंड या फिर स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग इंटरेस्टेड हैं तो इस चैनल को जरूर विजिट कीजिएगा, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है दो सौ एक रुपया संतावन पैसा। रेटिंग की बात करें तो ये three star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप पाँच सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है बत्तीस हजार सात सौ इकसठ करोड़ का। अब बात करेंगे कि अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर पाँच हजार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हजार, आपको मिलता सत्तर हजार नौ सौ सोलह रुपया, यानी कि एक साल में एसआईपी के थ्रू करीब आपको अठारह परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हजार, आपको मिलता दो लाख सत्तर हजार पाँच सौ दो रुपया, यानी कि तीन साल में एसआईपी के थ्रू आपको पचास परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता। और अगर बात करें पाँच साल का तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख, आपको मिलता छः लाख तैंतालीस हजार एक सौ अंठावन रुपया, यानी कि पाँच साल में एसआईपी के थ्रू आपको एक सौ चौदह परसेंट का रिटर्न देखने को मिलता है। इसके अंदर आप लमसम अभी नहीं कर सकते हैं क्योंकि लमसम इसने ब्लॉक करके रखा है, इसका फंड साइज काफी बड़ा हो चुका था।
होल्डिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल पचपन स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन उसका सेक्टर वाइज डिस्कस करते हैं, पहला नाम आता है Blue Star Limited consumer discretionary, Finolex Industrial Limited chemicals, Kalpataru Projects International Limited capital goods, G E T N D India Limited capital goods, Whirlpool of India Limited consumer discretionary, Carborundum Universal Limited metal and mining, Chalet Hotel Limited service, C M S Information System Limited service, S B F C Finance Limited financial, V Guard Industrial Limited consumer discretionary के क्षेत्र में है। अगर इसकी होल्डिंग एनालिसिस की बात करें तो इक्विटी पे है तिरानवे पॉइंट तीन परसेंट और कैश पे है छः पॉइंट सात परसेंट। अब इस इक्विटी को अगर सेक्टर वाइज हम लोग देखें तो सर्विस पे है चौदह सत्रह पॉइंट चार, कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी पे चौदह पॉइंट आठ, फाइनेंशियल पे चौदह पॉइंट छः, कैपिटल गुड्स पे बारह पॉइंट पाँच, कंज्यूमर स्ट्रेस पे दस पॉइंट आठ, कंस्ट्रक्शन पे दस पॉइंट छः, केमिकल पे दस पॉइंट तीन, मेटल एंड माइनिंग पे पाँच और अदर्स पे है तीन पॉइंट नौ परसेंट। यानी कि अगर आप S B I small cap fund के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करेंगे तो आपका पैसा इन सारी कैटेगरी पे डिस्ट्रीब्यूट होकर के लगेगा। इसके एडवांस रेशियो की अगर बात करें तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो चौंतीस पॉइंट नौ दो और पीबी रेशियो पाँच पॉइंट जीरो एक। अगर आपने अभी तक अपना INVESTMENT स्टार्ट नहीं किया, स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपना demate account का रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल अकाउंट से ज्वाइन करते हैं तो आपको कुछ रिवार्ड्स देखने को मिलेगा और आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं देना होगा। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मिनिमम एस I P पाँच सौ रुपया से आप स्टार्ट कर सकते हैं। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें S B I small cap fund के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले S B I small cap fund की बात करें तो एक साल का जो फंड रिटर्न है सैंतीस पॉइंट आठ, तीन साल में चौबीस पॉइंट छः, पाँच साल में इकतीस पॉइंट तीन और एनुअल है छब्बीस पॉइंट सात का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न होता है यानी कि equity small cap mutual fund का एक साल में सैंतालीस पॉइंट दो, तीन साल में चौबीस पॉइंट एक और पाँच साल में बत्तीस पॉइंट तीन का है। तो यहाँ से देखेंगे ये म्यूचुअल फंड एक साल में अपना कैटेगरी एवरेज से कम रिटर्न दे रहा है, तीन साल में थोड़ा सा अपना कैटेगरी एवरेज से ज़्यादा रिटर्न दे रहा है, लेकिन पाँच साल में फिर ये एक बार अपना कैटेगरी एवरेज से रिटर्न कम दे रहा है। और रिटर्न रैंक के कैटेगरी पे देखेंगे तो स्मॉल कैप कैटेगरी पे टॉप फाइव में ये जगह भी नहीं बना पा रहा है। तो अगर आप एक स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए अच्छा विकल्प नहीं है, आप इसके अंदर INVESTMENT मत कीजिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो फिर आप कोशिश कीजिए कि अपना लॉन्ग टर्म INVESTMENT बनाने का इसके अंदर। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बनाएंगे यानी कि पाँच साल दस साल के लिए देखेंगे तो फिर ये आपके लिए अच्छे एक अच्छा विकल्प है।
अगर दूसरे स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड में आपको पैसा लगाना हो तो आप किन किन पे लगा सकते हैं। एक है Nippon India small cap fund direct growth, दूसरा है quant small cap fund direct plan growth and तीसरा है Invesco India small cap fund direct growth. तो आप इन तीन स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड के अंदर भी अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो इनका एक्सपेंस रेशियो है जीरो पॉइंट छः पाँच परसेंट का। एग्जिट लोड की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करें तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. Tax implication की बात करते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो जो भी आपका रिटर्न होगा उस पर आपको बीस परसेंट का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर आप एक साल के बाद इससे अपना पैसा निकालते हैं और एक साल में अगर एक लाख पच्चीस हज़ार का रिटर्न बनता है तो फिर आपको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट करना पड़ेगा। अगर कोई इन्वेस्टर एक साल के बाद अपना इससे पैसा निकालता है और एक साल में अगर उनका एक लाख पच्चीस हज़ार का रिटर्न नहीं बनता है तो फिर उनको साढ़े बारह परसेंट का टैक्स पेमेंट नहीं करना होगा। इसके fund house and investment objects की बात करते हैं तो S B I mutual fund total assist पे इंडिया पे आज के डेट पे नंबर एक पे रैंक करता है। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है दस लाख सैंतीस हजार नौ सौ करोड़ का। S B I small cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है S B I mutual fund की तरफ से। रामालय श्रीनिवासन अभी इस फंड का करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है दस लाख सैंतीस हजार नौ सौ करोड़ का और लेटेस्ट नबी है दो सौ एक रुपया संतावन पैसा। S B I small cap fund direct growth ये एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एस I P amount पाँच सौ रुपया का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक साल के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और इसकी फंड बेंचमार्क की अगर बात करें तो इसका फंड बेंचमार्क है B S C दो सौ पचास small cap total return index. तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया S B I small cap fund के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।